वेलकम दोस्तों, आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे हम इंसुलेटर्स, केबल्स और electrical wires and total electrical accessories के बारे में। और हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखेंगे कंडक्टर क्या होता है। और कंडक्टर एक्चुअल में जो कंडक्टर है अर्थात चालक जो है, ये बहुत बार पूछा भी जाता है इसके बारे में। और कंडक्टर में जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, जिसे मुक्त इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं, इसकी बहुलता पदार्थ जो भी है, पदार्थ है, जो भी कंडक्टर है, उसमें बहुत जल्दी अधिक होगी। तो बहुत ज़्यादा होने के कारण क्या हो जाएगा, इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन अधिक होने के कारण ये क्या कहलाता है, कंडक्टर कहलाता है दोस्तों। अब कंडक्टर की एक प्रॉपर्टी होती है, इस प्रॉपर्टी को हम समझेंगे। इसमें जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, कंडक्टर में जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ये valence electron less than four होता है दोस्तों। तो जिस कंडक्टर में valence electron less than four हो, लेस देन फोर याद रखिएगा, लेस देन फोर हो तो ये गुड कंडक्टर कहलाएगा, अर्थात कंडक्टिविटी उसकी अच्छी होगी। नेक्स्ट इसमें देखेंगे हम, इसकी जो प्रॉपर्टी है, इसमें विद्युत धारा बड़ी सुगमता से प्रवाहित होती है, मतलब आसानी से इसमें करंट फ्लो होती है दोस्तों। और सबसे अच्छा जो कंडक्टिंग मटेरियल है वो है चांदी, जिसे सिल्वर कहा जाता है। और दोस्तों इसका जो सीक्वेंस है वो है सिल्वर, कॉपर, गोल्ड और एल्युमिनियम। तो ये इसका सीक्वेंस है दोस्तों। सबसे अच्छी कंडक्टिंग मटेरियल सिल्वर है, उसके बाद कॉपर है, उसके बाद गोल्ड है, उसके बाद एल्युमिनियम है। तो ये इसका सीक्वेंस है दोस्तों। लेकिन मैक्सिमम जो कंडक्टिंग मटेरियल है उसे देखेंगे, अधिकांश तो जो धातुएं होती है विद्युत के सुचालक ही होती है। मैक्सिमम जो मेटल है वो विद्युत के सुचालक ही होती है, मतलब उसकी कंडक्टिविटी अच्छी होती है सभी मेटलों की। उसके बाद जो प्योर जो शुद्ध जल होता है, जिसे आदुत आसुत जल कहा जाता है, बहुत बार पूछा गया शुद्ध जल क्या होता है, तो जो फिल्टर किया हुआ जल उसकी बात नहीं कर रहे हैं, ये शुद्ध जल की बात की जाती है, आसुत जल। जो आसुत जल है, आसुत जल, ये आसुत जल को हम किसमें डालते हैं, इसे डिस्टिल्ड वाटर भी कहते हैं। तो डिस्टिल्ड जो वाटर है इसकी बात की जा रही है यहाँ पर दोस्तों। तो डिस्टिल्ड वाटर जो है उसका जो कुचा, डिस्टिल्ड वाटर कैसा होता है, ये विद्युत का कुचालक होता है दोस्तों, इसे ही शुद्ध जल कहा गया है। तो डिस्टिल्ड जो वाटर है वो विद्युत का कुचालक होता है, क्योंकि ये क्या, क्या होता है, उदासीन होता है दोस्तों। और जो अच्छे चालक का प्रतिरोध क्या होगा, अच्छा जो कंडक्टिंग मटेरियल उसकी रेजिस्टिविटी हमेशा कम मिलेगी, क्योंकि कंडक्टिविटी ज़्यादा है तो रेजिस्टिविटी क्या मिलेगी, कम मिलेगी दोस्तों। तो ये इन प्रॉपर्टीज़ को, कंडक्टर की इतनी सारी जो प्रॉपर्टी है, मेन प्रॉपर्टी को हमें याद रखना पड़ेगा। इनमें से जो मेन प्रॉपर्टी है ये वही है, सबसे अच्छा कंडक्टिंग मटेरियल किसका होता है, सिल्वर का होता है, ठीक है। सेकेंड, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है, लेस देन फोर होता है दोस्तों, इसे हमें याद रखना है। आगे देखेंगे हम।
Electrical wire. और electrical wire क्या होता है दोस्तों? विद्युत तार जिसे कहा जाता है। ये जो electrical wire है इसके ऊपर क्या चढ़ा होगा? इंसुलेशन चढ़ा होगा या अचालक आवरण चला चढ़ा होगा। तो इंसुलेशन या अचालक आवरण जो चढ़ा होता है उसके कारण ये क्या कहलाता है? Electrical wire कहलाता है। अर्थात जिसके ऊपर इंसुलेशन चढ़ा हुआ है तो हम ये कहेंगे कि ये क्या है? एक तरीके का विद्युत तार है। ठीक है, तो अचालक आवरण इंसुलेशन रहित चालक को तार क्या बोलते हैं हम? तार कहा जाता है। या ये भी कह सकते हैं कि जैसे केबल में आवरण चढ़ा होता है लेकिन वायर में आवरण चढ़ा नहीं होता, तो इसको हम इस तरीके से स्पेसिफाई कर सकते हैं कि विद्युत तार जो है उसके ऊपर इंसुलेशन चढ़ा नहीं होगा, इंसुलेशन चढ़ा नहीं होगा, उसे क्या कहेंगे हम? तार या वायर कहेंगे दोस्तों। ये बेसिक इसके फंडे हैं। इसके बाद देखेंगे टाइप्स ऑफ वायर। फर्स्ट देखेंगे हम विद्युत तार के प्रकार, टाइप्स ऑफ वायर। तो टाइप्स ऑफ वायर में देखेंगे दोस्तों हम सबसे पहले कि विद्युत तार के जो प्रकार हैं उनमें मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो है ए सी एस आर। इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये बहुत बार पूछा गया है। Most important A C S R, जो कंडक्टर है, जो तार है, उसका क्या यूज है। तो ए सी एस आर का फुल फॉर्म होता है एल्युमिनियम कंडक्टर स्टील रेनफोर्स्ड। तो एल्युमिनियम, ये ए से एल्युमिनियम हो गया, सी से कंडक्टर हो गया और एस से स्टील हो गया और आर से रेनफोर्स्ड हो गया। तो इसी का नाम है ए सी एस आर कंडक्टर। ये बहुत बार एग्जाम में भी पूछा जाता है दोस्तों, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में इसका फुल फॉर्म पूछ लेता है, इसीलिए सभी स्टूडेंट को याद रखना बहुत जरूरी है। तो फर्स्ट हमने देखा ए सी एस आर कंडक्टर, ठीक है दोस्तों। अब A C S R conductor, second है जी आई वायर गैल्वेनाइज्ड आयरन। तो फर्स्ट वाला जो हमने A C S R conductor देखा था, इसका यूज कहाँ करते हैं दोस्तों? ओवरहेड लाइन में। कहाँ किया जाता है? ओवरहेड लाइन में यूज किया जाता है दोस्तों। मतलब जो ट्रांसमिशन लाइन है या जो बड़े-बड़े टावर्स हैं या पोल है या ट्रांसमिशन लाइन हो या डिस्ट्रीब्यूशन लाइन हो, सब में जहाँ पर भी हम कंडक्टर यूज करेंगे तो वो ए सी एस आर कंडक्टर ही यूज करते हैं दोस्तों। लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में सबसे ज़्यादा इसका यूज किया जाता है। सेकंड है आपका जी आई वायर गैल्वेनाइज्ड आयरन। तो ये जी आई वायर जो है ये टेलीफोन लाइंस में यूज़ किया जाता है, अर्थिंग लाइन के रूप में करते हैं। और प्रॉपर वे में देखा जाए तो ये जो जी आई वायर है ये अर्थिंग के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है दोस्तों, अर्थिंग के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसके बाद देखेंगे हम थर्ड में है फ्यूज़ वायर। तो फ्यूज़ वायर कहाँ यूज़ किया जाता है हमें भी मालूम है। फ्यूज़, जनरल फ्यूज़ हम कहाँ यूज़ करते हैं, जैसे किटकेट फ्यूज़ हो गया, किटकेट फ्यूज़ में फ्यूज़ वायर यूज़ किया जाता है। रिवायरेबल फ्यूज़ भी बोला जाता है, रिवायरेबल रिवायरेबल फ्यूज में भी फ्यूज वायर का यूज किया जाता है। अर्थात जो मेल्ट होके गल जाए उसके बाद फिर से हम रिवायरिंग कर सके, वो क्या कहलाता है? रिवायरेबल फ्यूज। तो फ्यूज वायर जो है ये कैसा बना होता है या कौन-कौन से मटेरियल का मिलकर बना होता है? तो फ्यूज वायर जो है ये एस एन मतलब टीन और लेड दोनों का कॉम्बिनेशन होता है दोस्तों, टीन और लेड का। तो टीन जो है ये कितने परसेंट होगा? ये 63% होगा दोस्तों, टीन तिरसठ परसेंट या 63% होगा। और पीबी मतलब कि सीसा, सीसा कितने परसेंट होगा? ठीक है, ये होगा लेड जिसे पीबी कहा जाता है या सीसा कह सकते हैं, 37%। तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है दोस्तों। ये बहुत बार पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो फ्यूज वायर होता है वो कौन से मटेरियल का, कौन से मिश्र धातु का, किसका मिश्रण होता है। तो ये होता है टीन प्लस सीसा का। किसका होता है? टीन प्लस सीसा का होता है दोस्तों। तो इसमें इसका प्रतिशत भी पूछ लेता है कि टीन का कितना परसेंट है और सीसा का कितना परसेंट है। तो टीन का होता है तिरसठ परसेंट, सभी स्टूडेंट ध्यान दें, प्लस सीसा का होता है सैंतीस परसेंट। तो लेड का थर्टी सेवन परसेंट या उसे सीसा भी कह सकते हैं हम, और टीन का तिरसठ परसेंट। ये बहुत बार पूछा गया दोस्तों, दोनों का कॉम्बिनेशन होता है ये, ठीक है। इसके बाद देखेंगे हम, ये इसकी जो गलनांक होती है बहुत कम होती है, मतलब मेल्टिंग पॉइंट जो है वो बहुत बिल्कुल निम्न गलनांक वाली मिश्र धातु की तारें हैं ये। तो इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत कम है, मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम है दोस्तों, इसीलिए जल्दी मेल्ट हो जाती है। तो ये एक प्रकार की क्या है, मिश्र धातु है, और मिश्र धातु का तार होता है जो फ्यूज के रूप में हम इसमें यूज करते हैं। अब यह जो क्या है, कहाँ पर यूज किया जाता है, मेन वायर में लगाया जाता है। मतलब कि जो मेन स्विच है, मेन स्विच में जो फ्यूज लगा हुआ है, ठीक है, मेन स्विच में अलग-अलग एम्पियर के फ्यूज यूज किए जाएँगे, रिवायरेबल फ्यूज, उनमें इनका यूज किया जाता है दोस्तों। और फ्यूज तार का जो रेजिस्टेंस होता है दोस्तों, ये रेजिस्टेंस हाई होता है। तो ये बड़ी सोचने वाली बात है कि रेजिस्टेंस क्या होगा इसमें, हाई होगा, लेकिन मेल्टिंग पॉइंट जो होगा उसका ये कम होगा दोस्तों, मेल्टिंग पॉइंट कम होगा। तो दो चीज निकल के आती है यहाँ पर कि जो फ्यूज है वो कौन से मटेरियल का बना होता है, तो टीन और सीसा का बना होता है, प्लस सीसा का बना होता है, ठीक है। हम जो सोल्डरिंग करते हैं वो भी सीसा प्लस टीन का ही बना होता है दोस्तों, लेकिन उसका जो रेशो होता है वो अलग-अलग होता है। लेकिन यहाँ पर रिवायरेबल फ्यूज की बात की जा रही है, फ्यूज वायर की बात की जा रही है, ये टीन प्लस सीसा का कॉम्बिनेशन होता है। फिर इसका यूज जो करते हैं, इसका जो गलनांक होता है क्या होता है, निम्न होता है। देखो सेकेंड पॉइंट क्या हुआ, गलनांक निम्न होता है। थर्ड पॉइंट हो गया, इसका रेजिस्टेंस क्या होगा, हाई होगा फ्यूज का। नेक्स्ट देखेंगे हम, इसके बाद देखेंगे हम यूरेका।
ये भी एक सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला मटेरियल है या मेटल या तार है। तो यूरेका का यूज़ करते हैं दोस्तों हम, और कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है यूरेका का, ठीक है, ये देखेंगे हम। तो यूरेका एक मिश्र धातु है, पहली बात तो यूरेका क्या है, एक मिश्र धातु है, लेकिन ये बना कैसे है, ये है कॉपर से अर्थात तांबा से प्लस निकिल से बना हुआ है दोस्तों। तो तांबा और निकिल का कॉम्बिनेशन दोस्तों ये। इसमें जो तांबा है वो कितने परसेंट है, ये साठ परसेंट तांबा है और चालीस परसेंट इसमें क्या होता है दोस्तों, निकिल होता है। और बेसिकली इसका जो यूज़ किया जाता है यूरेका तार का, ये हमेशा एक या तो रेजिस्टेंस बनाने में यूज़ करते हैं या रियोस्टेट बनाने में, अर्थात रेजिस्टेंस और रियोस्टेट बनाने में यूरेका वायर का यूज़ किया जाता है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि इसकी रेजिस्टिविटी क्या होती है, बहुत हाई होती है, इसीलिए यूरेका तार का यूज़ किया जाता है। और यूरेका तार जो है इसका जो परसेंट ये पूछा जाता है, बहुत बार पूछा गया है OBJECTIVE QUESTION में, आईटीआई की बेसिकली आईटीआई और पॉलिटेक्निक एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि यूरेका जो वायर है ये कौन-कौन से मिश्र धातुओं से मिलकर बना हुआ है। तो तांबा प्लस निकिल से बना हुआ है दोस्तों, ये हमें याद रखना है। ठीक है, इसके बाद देखेंगे हम, इसके बाद देखेंगे नाइक्रोम। ठीक है, नाइक्रोम तार हमेशा ये भी इलेक्ट्रिकल में यूज़ किया जाता है, जैसे यूरेका वायर यूज़ किया जाता है वैसे नाइक्रोम वायर भी यूज़ किया जाता है। तो जनरल पर्पस में नाइक्रोम वायर जो यूज़ किया जाता है वो हीटिंग एलिमेंट के रूप में यूज़ किया जाता है दोस्तों। कहाँ पर, हीटर में हीटिंग एलिमेंट के रूप में यूज़ किया जाता है। तो नाइक्रोम जो तार है उसमें ये किस किस का मिलकर बनेगा, जैसे नाइक्रोम इसका नाम है वैसे ही ये निकिल प्लस क्रोमियम से मिलकर बना होता है, निकिल प्लस क्रोमियम, तो ये क्रोमियम से मिलकर बना होता है। तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन है निकिल प्लस क्रोमियम का। लेकिन निकिल कितने परसेंट होता है इसमें, 80 परसेंट होगा, और क्रोमियम दोस्तों कितने परसेंट होगा, तो क्रोमियम जो होगा ये 20 परसेंट होगा। तो 80 percent nickel plus 20 percent chromium, तो टोटल कितने परसेंट हो जाएगा दोस्तों, ये 100 परसेंट हो जाएगा। ठीक है, और इसका जो यूज़ किया जाता है वो हीटिंग एलिमेंट में किया जाता है, अर्थात हीटर में जो हीटिंग एलिमेंट यूज़ किया जाता है उसमें इसका यूज़ करते हैं दोस्तों नाइक्रोम वायर का। ठीक है, इसके ये पाँच पॉइंट हो गए, और ये पाँचों पॉइंट में हम समझ, अ, समझ सकते हैं कि कितने टाइप के वायर यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों केबल, और केबल के बारे में पढ़ेंगे हम, केबल्स क्या होते हैं, क्योंकि बेसिकली केबल्स का यूज़, अ, बहुत ज़्यादा हम करते हैं डेली लाइफ में, केबल्स का यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रिकल ऐसी सीरीज़ में सबसे ज़्यादा केबल्स का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो, अ, केबल क्या होता है, जिसके ऊपर क्या हो, insulator या अचालक आवरण चढ़ा हो, वो तार क्या कहलाएगा, केबल कहलाएगा। मतलब केबल, अ, और तार का दोनों का बहुत गहरा कॉम्बिनेशन है, क्योंकि तार के ऊपर यदि हमने इंसुलेशन चढ़ा दिए, ये तार है और तार के ऊपर यदि हमने इंसुलेशन चढ़ा दिया तो ये बन जाएगा केबल। ठीक है दोस्तों, अब केबल बनाने का रीज़न यही है कि यदि इसकी, इससे करंट फ्लो होती है तो यदि इसको ह्यूमन बॉडी टच करती है तो उसको शॉक ना लगे, इसीलिए केबल का निर्माण किया गया दोस्तों। तो अचालक आवरण युक्त तार को क्या कहा जाता है? केबल कहा जाता है दोस्तों। तो ये सिंपल सा डेफिनेशन हो गया और इस डेफिनेशन को सभी को याद रखना है। दोस्तों ये केबल का डायग्राम है और इस केबल के डायग्राम से हम देख सकते हैं इसमें जो ऊपर वाला जो भाग है ये है कंडक्टर दोस्तों। यदि इसका सीक्वेंस याद करना है हमको तो सीक्वेंस भी याद कर सकते हैं। इसका एक ट्रिक है, इस ट्रिक से सिम बस, क्या है? सिम बस। तो इस ट्रिक से याद दोस्तों हम पूरे केबल का उसके अंदर का कंस्ट्रक्शन याद कर सकते हैं। ठीक है, तो सी से क्या होगा दोस्तों? सी से हो जाएगा आपका कंडक्टर, ठीक है, आई से हो जाएगा आपका insulator, insulator, एम से हो जाएगा आपका मेटेलिक सीथ, मेटेलिक सीथ, बी से हो जाएगा बीडिंग, बीडिंग, ठीक है, और ए से हो जाएगा आपका आर्मोरिंग, आर्मोरिंग, और एस से हो जाएगा सर्विंग। तो इस ट्रिक से हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, याद कर सकते हैं सिम बस। ठीक है, सिम बस इस फार्मूले से, इस ट्रिक से हम कंडक्टर के सभी लेयर्स को याद कर सकते हैं। इस तरीके से एक दो तीन चार पाँच छः लेयर होते हैं दोस्तों केबल में। कितने लेयर होते हैं? छः लेयर होते हैं। ठीक है, अब छः लेयर कौन-कौन से कहाँ-कहाँ होते हैं ये देखेंगे। हम लिख लेते हैं सबसे पहले ट्रिक सिम बस। तो ये जो बाहर आउटर वाला दिख रहा है ये है दोस्तों कंडक्टर। ठीक है, इसके अंदर वाला जो पार्ट है ये है insulator आई। ठीक है दोस्तों, फिर इसके साइड वाला जो पार्ट है ये जो दिख रहा है ये होता है मेटेलिक सीथ, मेटेलिक सीथ। उसके बाद इसके अंदर वाला जो ये साइड वाला जो पार्ट है ये होता है बीडिंग। क्या होता है? बीडिंग। उसके बाद आर्मोरिंग कौन सा भाग होगा? जो आर्मोरिंग की हुई थी ये, ये वाला भाग, ये होगा आर्मोरिंग। और बाद में जो बाहर वाला पार्ट जो बचेगा इसके नीचे के अंदर वाला पार्ट, ये क्या कहलाएगा? सर्विंग।
ठीक है दोस्तों, अब यदि इससे समझना है तो कंडक्टर ये हो गया आपका, उसके बाद insulator जो हो गया ये बाहर वाला भाग हो गया। ठीक है, इसके बाद ये जो वाला पार्ट जो है, ये वाला सेक्शन है, ये हो जाएगा आपका बीडिंग का। उसके बाद ये वाला जो सेक्शन है ये आर्मोरिंग का, ये वाला शीथ और इसके अंदर वाला जो है वो सर्वे हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों हम इस डायग्राम से समझ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों देखेंगे हम टाइप्स ऑफ केबल, और टाइप्स ऑफ केबल में सबसे पहले देखेंगे V I R cable. Types of cable में वी आई आर केबल, तो इसका फुल फॉर्म होता है वल्केनाइज्ड इंडियन रबर। ठीक है दोस्तों, ये बहुत बार पूछा गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। OBJECTIVE QUESTION में पूछा जाता है कि वी आई आर केबल का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसका जो फुल फॉर्म है ये वल्केनाइज्ड इंडियन रबर है। ठीक है दोस्तों, वल्केनाइज्ड इंडियन रबर केबल। तो इसका जो यूज़ है हम अस्थायी क्रॉसिंग में करते हैं, केपिंग में किया जाता है, कंड्यूट पाइप में किया जाता है और सभी प्रकार की जो इलेक्ट्रिकल वायरिंग है उसमें यूज़ की जाती है। तो सभी स्टूडेंट ध्यान दें, वी आई आर केबल के बारे में हम पढ़ें और इसके बारे में बहुत बार पूछा गया है इसका फुल फॉर्म। नेक्स्ट देखेंगे हम, इसके बाद देखेंगे हम C T S cable. Second क्या है, सी टी एस केबल। और सी टी एस जो केबल है इसका फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों, कैप, सी से होगा cap tyre sheath, cap tyre sheath, C T S, cap tyre sheath, C T S. ठीक है दोस्तों, तो कैप टायर सीथ इसका फुल फॉर्म होता है। और इसे टी आर एस जो केबल है जिसे टफ रबर सीथ कहा जाता है, केबल कहा जाता है। ठीक है, इसका फुल फॉर्म क्या हो गया, इसे टी आर एस भी कहा जाता है। देखो सी टी एस तो एक नाम है ही इसका, सी टी एस, और दूसरा नाम क्या है इसका, टी आर एस। तो टी आर एस भी इसी का नाम है और सी टी एस भी इसी का नाम है, क्योंकि इसको टी आर एस मतलब टफ रबर सीथ केबल भी कहा जाता है। ठीक है स्टूडेंट, और इसका जो प्रयोग है हम कहाँ पर करते हैं, नमी वाले स्थान में, जहाँ पर नमी है, जहाँ पर मॉइस्चर है, ऐसी जगह पर हम इस वायरिंग का यूज करते हैं दोस्तों। ठीक है, इसके बाद देखेंगे थर्ड पॉइंट पीवीसी। पीवीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, polyvinyl chloride, polyvinyl chloride cable. तो पी से हो गया पॉली, वी से विनाइल और सी से क्लोराइड। तो पीवीसी केबल जनरली बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और इस, इसका जो फुल फॉर्म है इसे हमें याद रखना बहुत ज़रूरी है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है इसका फुल फॉर्म। तो इसे भी परिस जो जितनी भी कंडीशंस है सभी कंडीशन में वैद्युत वायरिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि पीवीसी जो है पॉलीविनाइल क्लोराइड केबल जो है ये बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है जनरल जो हमारे औद्योगिक क्षेत्र की जो वायरिंग की जाती है या घरों की वायरिंग की जाए या बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ की किए जाए या बड़े बड़े जो फ्लैट्स होते हैं उनकी वायरिंग की जाए तो वो सब पीवीसी केबल का ही यूज़ किया जाता है। इसे क्या है, अत्यधिक उच्च या अत्यधिक निम्न ताप पर प्रयोग नहीं किया जाता। जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा हो, टेम्परेचर ज़्यादा हो ऐसी जगह पर इस केबल का यूज़ हम नहीं कर सकते। अर्थात इसके लिए जो टेम्परेचर चाहिए वो 25 डिग्री सेल्सियस नॉर्मल या ज़ीरो से लेकर 25 तक या 50 तक, मैक्सिमम 50 तक। यदि हम देखें कि यदि कोई केबल ख़राब नहीं होता तो वो ज़ीरो से लेकर 50 डिग्री सेल्सियस के अंदर तक केबल को हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद तो वो ऑटोमेटिक हीट होगा तो उसका पीवीसी जल जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, स्विचेस के बारे में पढ़ेंगे और अलग अलग टाइप के स्विचेस होते हैं। एक्चुअल में स्विचेस क्या है और इसका सिंबल कैसा होता है, ये किसका सिंबल है दोस्तों, स्विच का सिंबल है। ठीक है, तो स्विच का सिंबल हमने देख लिया, स्विचेस कैसे होते हैं। अब देखेंगे किसी वैद्युत परिपथ में विद्युत धारा के प्रवाह को प्रारंभ या समाप्त करने के लिए जो उपकरण यूज करते हैं उसे स्विचेस कहते हैं दोस्तों। या तो स्टार्टिंग के लिए, करंट के फ्लो के लिए, या उसे क्लोज करने के लिए, मतलब ऑन और ऑफ करने के लिए। तो इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो को ऑन या ऑफ करने के लिए जिस सर्किट, जिस डिवाइस का यूज किया जाता है सर्किट में, वो स्विचेस कहलाते हैं दोस्तों। ठीक है, आगे देखेंगे हम, स्विचेस सिंगल फेज के अलग आएँगे, थ्री फेज के अलग आएँगे। सिंगल फेज के स्विचेस अलग मिलेंगे आपको, थ्री फेज के स्विचेस अलग मिलेंगे। तो थ्री फेज लाइन में जो परिपथ को ऑन ऑफ करने के लिए जो यूज किया जाता है स्विचेस को, उसे कहते हैं आईसीटीपी। क्या कहते हैं दोस्तों? आईसी, फिर से लिखेंगे इसे हम आईसीटीपी। ठीक है, तो ये थ्री फेज में यूज होगा आईसीटीपी, और टू फेज में ये होगा आईसीडीपी। ठीक है, iron clad double pole switch. तो ये आईसीडीपी हुआ, आईसीडीपी में डबल पोल और आईसीटीपी में ये जो टी लिखा हुआ है ये ट्रिपल पोल के लिए होता है। तो जो ट्रिपल पोल होते हैं वो आर वाई बी के तीन पोल होते हैं दोस्तों, और डबल में एक न्यूट्रल और एक फेज के लिए होता है दोस्तों। ठीक है, तो आईसीडीपी और आईसीटीपी में यही रिलेशन होता है। आगे देखेंगे हम, फ्रंट स्क्रीन में जो डायग्राम दिख रहा है दोस्तों, ये डायग्राम है आईसीटीपी का। आईसीटीपी का डायग्राम है दोस्तों। तो ये आईसीटीपी का जो डायग्राम है, इसमें देखेंगे ये आर, वाई और बी तीन फेस के लिए तीन पोल दिया हुआ है, इसीलिए ये आर फेस के लिए, वाई फेस के लिए और ये बी फेस के लिए, इसीलिए तीनों के लिए ये जो फ्यूज़ है ये रिवायरेबल फ्यूज़ होता है, रिवायरेबल फ्यूज़ है दोस्तों। तो ऐसे कहा जाता है आईसीटीपी स्विच। जनरल पर्पस में इसी को यूज़ पहले किया जाता था, बट अब का जो सिचुएशन है, अब यहाँ पर थ्री फेज की जगह क्या, अब आईसीटीपी की जगह हम यूज़ करते हैं मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, जिसे एमसीबी कहा जाता है। अलग अलग फेज के लिए अलग अलग एमसीबी यूज़ कर दिया जाता है, ठीक है। लेकिन ओल्ड वाला जो कनेक्शन जब किया जाता था उस समय तो आर सी आईसीटीपी का ही यूज़ किया जाता है, लेकिन जनरल में अभी भी जो एडवांस टेक्नोलॉजी अभी नहीं आई थी तब तक हमने आईसीटीपी का ही यूज़ किया है। आगे देखें दोस्तों, तो जितने भी आईसीटीपी स्विचेस हैं, ये स्विच की जो विशिष्टताओं के लिए क्या है, इसकी जो करंट कैरिंग कैपेसिटी है और वोल्टेज के साथ साथ स्विच के प्रकार, स्विच का जो प्रकार है वो भी आवश्यक होता है, क्योंकि स्विच की उसकी विशिष्टता है जो है करंट जो धारा की क्षमता और वोल्टेज की क्षमता के लिए, तो वो अलग-अलग करंट ज़्यादा के लिए अलग स्विचेस हैं, वोल्टेज ज़्यादा के लिए अलग स्विचेस हैं। जैसे आईसीडीपी स्विच है तो ये फेस के तीन फेस के लिए यूज़ किया जाता है। तो करंट की कैपेसिटी और वोल्टेज की कैपेसिटी के आधार पर हम क्या करते हैं, स्विचेस का चयन करते हैं। तो जनरली जो घरों में स्विच यूज़ किया जाता है वो पाँच एम्पियर वाला या पाँच से छः एम्पियर वाला स्विच हम यूज़ करते हैं दोस्तों, ठीक है। स्टैंडर्ड वैल्यू छः एम्पियर, ठीक है। तो ये 240 वोल्ट घरों के वायरिंग के लिए यूज़ किया जाता है स्विचेस। अब देखेंगे जो कारतूस प्रणाली वाली प्रारूपी में जो फ्यूज इकाई का प्रयोग इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में होता था, तो कारतूस प्रणाली वाले जो स्विचेस हम यूज़ करते थे, जो फ्यूज यूज़ करते थे, ये फ्यूज भी अलग-अलग टाइप के होते थे दोस्तों, ठीक है। जैसे एच आर सी फ्यूज पढ़ेंगे इसके बारे में हम, ये कारतूस प्रणाली टाइप के होते हैं, ठीक है। तो बड़ी-बड़ी मोटर को सुरक्षा प्रोवाइड करने के लिए हम क्या करते हैं, एच आर सी फ्यूज का भी करते हैं यूज़। तो एच आर सी फ्यूज क्या है, हाई रप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज, इसका भी यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों हम अचालक अर्थात insulator. insulator के बारे में जानेंगे। अचालक, अब insulator जो है, जिन पदार्थों में मुक्त इलेक्ट्रॉन्स की संख्या क्या होती, नगण्य होती है, अर्थात होती ही नहीं। फ्री इलेक्ट्रॉन्स की जो संख्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन, ये फ्री इलेक्ट्रॉन होते ही नहीं।
ठीक है, तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होंगे तो क्या कहलाएँगे? अचालक कहलाएँगे, अर्थात insulator कहलाएँगे दोस्तों। तो जिन पदार्थों में फ्री इलेक्ट्रॉन्स की संख्या ज़ीरो होती है या नगण्य होती है वो क्या कहलाते हैं? अचालक पदार्थ या insulator कहलाते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हो गया आपका एक केबल। ठीक है, ये चालक पदार्थ हो गया, ठीक है, कंडक्टर हो गया। अब ये कंडक्टर के ऊपर वाला जो पार्ट है बना हुआ, ये कंडक्टर के ऊपर वाला पार्ट क्या कहलाएगा दोस्तों? यही अचालक आवरण कहलाएगा। इसे insulator कहा जाता है, insulator, या इसे अचालक कहा जाता है या कुचालक कहा जाता है। कहीं अचालक लिखा हो या कुचालक भी लिखा हो तो भी बात एक ही है, दोनों की मीनिंग एक ही निकलती है, अचालक, कुचालक या insulator. ठीक है दोस्तों, इसमें क्या होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है insulator में या अचालक में वैलेंस इलेक्ट्रॉन ग्रेटर देन फोर होता है। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन का जो मान है वो ग्रेटर देन फोर होता है, मतलब कि चार से ज्यादा होता है। वैलेंस इलेक्ट्रॉन का मान कितना होगा? ग्रेटर देन फोर होगा दोस्तों। और इसमें जो अचालक जो पदार्थ होते हैं वो है सबसे पहले माइका, फिर है ग्लास, और उसके बाद है आपका अदर जो है इंसुलेटिंग पेपर्स। लेकिन सबसे ज़्यादा कुचालक पदार्थ होता है जो है वो माइका होता है। सेकंड में आपका गो ग्लास होता है और ग्लास का यूज़ किया जाता है बहुत बार। अब इंसुलेशन में और क्या यूज़ किया जाता है, जैसे कि आपका हो गया पोर्सलिन, पोर्सलिन अर्थात चीनी मिट्टी जिसे कहा जाता है। तो चीनी मिट्टी जो है ये भी अच्छा कुचालक होता है, चीनी मिट्टी ये भी बहुत अच्छा कुचालक पदार्थ है। इसका यूज, चीनी मिट्टी का यूज कहाँ करते हैं हम? Insulator बनाने में। चीनी मिट्टी का यूज करते हैं insulator को बनाने में। आगे देखेंगे हम, पढ़ेंगे तो। स्टूडेंट, इस डायग्राम में जो दिख रहा है ये है insulator, और ये जो insulator बना हुआ है ये चीनी मिट्टी का बना हुआ है दोस्तों। किसका बना हुआ है? चीनी मिट्टी का, जिसे पोर्सलिन भी कहा जाता है। ठीक है, तो इसमें ये जो है यहाँ से जो करंट का फ्लो यहाँ तक क्या हो गया, बंद हो गया है। इसका यूज इसीलिए किया जाता है क्योंकि जो पोर्सलिन है, चीनी मिट्टी है, ये बहुत अच्छा कुचालक पदार्थ है। क्या है ये? बहुत अच्छा कुचालक पदार्थ है और ये रिलायबल भी होता है, विश्वसनीय भी होता है, और इसकी जो कीमत है वो कीमत क्या होती है, कम होती है, इसलिए इसका यूज किया जाता है दोस्तों। तो ये विद्युत धारा के कुचालक होते हैं पहली बात तो।
सेकेंड पॉइंट है, इनका जो रेजिस्टेंस होता है ये क्या होता है, बहुत हाई होता है। इसकी जो रेजिस्टिविटी होगी वो क्या मिलेगी आपको, हाई होगी। और इस ये जो ट्रांसमिशन लाइन है इसमें ये insulator जो है ये पोर्सिलिन के बनाए गए हैं, जैसे मैंने पहले ही बता दिया है, पोर्सिलिन के बनाए जाते हैं। और जो घरेलू वायरिंग में जो पोर्सिलिन का प्रयोग किया जाता है वो कटआउट में होता है। तो जो जहाँ पर कटआउट बांधते हैं वहाँ पर पोर्सिलिन का यूज़ किया जाता है। अर्थात जो फ्यूज़ यूज़ किया जाता है जिसे रिवायरेबल फ्यूज़ कहते हैं, वो चीनी मिट्टी या पोर्सिलिन के बने होते हैं। तो रिवायरेबल फ्यूज़ किसके बने होते हैं, चीनी मिट्टी के बने होते हैं दोस्तों। हमने बताया था माइका का यूज़ किया जाता है, और जो माइका है घरेलू वायरिंग में भी, भी यूज़ किया जाता है। तो माइका कहाँ यूज़ किया जाता है, डीसी मशीन में या विद्युत जो प्रेस है, इलेक्ट्रिक इस्त्री, तो विद्युत प्रेस में भी माइका का यूज़ किया जाता है। और माइका जो है जिसे अभ्रक भी कहा जाता है, अभ्रक या माइका दोनों एक ही है। तो अभ्रक का यूज़ या माइका का यूज़ जो करते हैं ये बहुत अच्छा कुचालक पदार्थ होता है, इसीलिए इसका यूज़ किया जाता है। तो माइका का यूज़ बहुत अच्छा कुचालक पदार्थ है, इसलिए इसका यूज़ किया जाता है। और ये विद्युत इस्त्री में किया जाता है, डीसी मशीन में किया जाता है। और उसके बाद ये इंडिया में सबसे ज़्यादा माइका प्राप्त हमारे इंडिया में ही होता है, मतलब विश्व में सबसे ज़्यादा माइका का उत्पादन जो होता है अभ्रक सबसे ज़्यादा अपने भारत में पाया जाता है। आगे देखेंगे हम, जितने भी कुचालक पदार्थ हैं सभी कुचालक पदार्थ का जो वोल्टेज सहन करने की क्षमता जो होती है वो कितनी होती है। पहले तो कुचालक पदार्थ जो वोल्टेज सहन सीमा जिसे क्या कहते हैं, परावैद्युत सामर्थ्य कहते हैं। तो वोल्टेज सहन करने की जो सीमा होती है कुचालक पदार्थ की वो क्या कहलाती है, परावैद्युत सामर्थ्य, ठीक है। और जो माइका यूज किया जाता है उसका जो परावैद्युत सामर्थ्य होता है वो होता है 20 से 40 केवी पर एमएम, ठीक है। तो 20 से 40 किलोवाट, तो 20 से 40 किलो वोल्ट पर एमएम होता है, ठीक है दोस्तों। ये हमें याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, 20 से 40 किलो वोल्ट पर एमएम। तो ये ध्यान दीजिएगा, ये केवी किलो वोल्ट है। और व्यवहारिक रूप में जितने भी विद्युत रोधी तेल होते हैं इनकी सामर्थ्य कितनी होती है, तो जितने भी डाइलेक्ट्रिक ऑयल है, विद्युत रोधी जो ऑयल है, इनका जो परावैद्युत सामर्थ्य होता है वो होता है 30 से 40 केवी पर एमएम, 30 टू 40 केवी पर एमएम होता है। तो जो ट्रांसफार्मर में जो ट्रांसफार्मर ऑयल का यूज़ किया जाता है वो बेसिकली उसका जो परावैद्युत सामर्थ्य है वो 30 से 40 किलो वोल्ट पर एमएम होगा।
तो ये भी हमें याद रखना है। और माइका का जो डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ जो है, परावैद्युत सामर्थ्य, वो है 20 से 40 केवी पर एमएम। तो स्टूडेंट ध्यान दें, ये बहुत बार पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम ओरिएंटेड। आगे देखेंगे, ये जो तत्व है इसमें क्या है, इलेक्ट्रॉन, जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं और जो ऋणात्मक आयन बनाते हैं। तो ये जो तत्व ऐसे हैं होते हैं जो इलेक्ट्रॉन तो ग्रहण करते हैं लेकिन आयन क्या बनाएंगे, निगेटिव आयन बनाते हैं दोस्तों।